ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं सुषमा श्रीवास। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। देशभर में आज मनाया जा रहा है सतर्कता जागरूकता सप्ताह। शासकीय कार्यालयों में अधिकारियों और कर्मचारियों को सत्यनिष्ठा की शपथ दिलाई गई। छत्तीसगढ़ में परसों से शुरू हो रहे राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में भाग लेने के लिए अब तक तीन देशों के कलाकार रायपुर पहुंचे। कल चार अन्य देशों के कलाकार भी आएंगे। बच्चों के पोषण के बारे में फीडबैक लेने के लिए आज वर्ल्ड बैंक की टीम ने दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड के ग्राम कसही का दौरा किया। और उत्तरी दिशा से हवाओं के आगमन के साथ ही कल से प्रदेश में तापमान गिरने के साथ ही बढ़ेगी ठंड। भारत ने कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 100 करोड़ टीके लगाकर इतिहास रचा है। इस महत्वपूर्ण कार्य में योगदान करने वाले चिकित्सकों, नर्सों और अन्य स्वास्थ्यकर्मियों का आकाशवाणी अभिनंदन करता है। इसके साथ ही हम आपको सतर्क भी कराना चाहते हैं कि कोविड अभी समाप्त नहीं हुआ है। आप सभी से हमारी अपील है कि यथाशीघ्र दोनों टीके लगवाएं और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें। त्योहारों के समय कृपया इन तीन आसान उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन काम कर रही है। छत्तीसगढ़ के लिए हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य चार और शून्य सात सात एक दो दो तीन पांच शून्य नौ एक। साथ ही राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य सात पांच। अब समाचार विस्तार से। देशभर में सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सुरेश पटेल ने आज सतर्कता आयोग के अधिकारियों और कर्मचारियों को सत्यनिष्ठा की शपथ दिलाई। शपथ में कहा गया कि देश की आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक प्रगति में भ्रष्टाचार एक सबसे बड़ी बाधा है। श्री पटेल ने शपथ दिलाते हुए कहा कि सरकारी कर्मचारियों, नागरिकों और निजी क्षेत्र के सभी हितधारकों को भ्रष्टाचार समाप्त करने के लिए मिलकर काम करना होगा। सतर्कता जागरूकता सप्ताह का विषय है स्वतंत्र Bharat at the rate seventeen five, सत्यनिष्ठा के साथ आत्मनिर्भर। छत्तीसगढ़ में भी आज शासकीय कार्यालयों में अधिकारियों और कर्मचारियों ने ईमानदारी और सत्यनिष्ठा की शपथ ली। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर स्थित मुख्यालय में भी आज शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया गया। इस मौके पर महाप्रबंधक आलोक कुमार ने सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को सत्यनिष्ठा की शपथ दिलाई। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देशभर में अब तक एक सौ दो करोड़ छियानवे लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं।
इस बीच दुर्ग जिले में भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने देश में कोविड टीके के सौ करोड़ डोज लगाने का लक्ष्य पूरा होने पर मानव श्रृंखला बनाकर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी और इस लक्ष्य तक पहुंचने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले समस्त कोरोना योद्धाओं के प्रति आभार व्यक्त किया। वहीं कोरिया जिले में कलेक्टर श्याम धावड़े ने हाट बाजारों में टीकाकरण कैम्प लगाने के निर्देश दिए हैं। साथ ही घर घर जाकर टीकाकरण करने को भी कहा है। उन्होंने अधिकारियों और आगामी चार नवंबर तक जिले में शत प्रतिशत टीकाकरण पूर्ण करने का लक्ष्य दिया है। छत्तीसगढ़ में 28 अक्टूबर से शुरू हो रहे राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में भाग लेने के लिए अब तक नाइजीरिया, फिलिस्तीन और श्रीलंका के कलाकार रायपुर पहुंच चुके हैं। संस्कृति विभाग के संचालक विवेक आचार्य ने बताया कि इस महोत्सव में शामिल होने के लिए सात देशों के कलाकारों की सहमति मिल गई है। कल चार अन्य देशों के कलाकार भी आ जाएंगे। इसके अलावा देश के सत्ताईस राज्यों और छह केंद्रशासित प्रदेशों के कलाकार भी इस राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल होंगे। अट्ठाईस अक्टूबर को इन कलाकारों दलों के मार्च पास्ट के साथ राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का शुभारंभ होगा। तीन दिनों तक चलने वाले इस महोत्सव में विदेशी और देशी कलाकार अपनी प्रस्तुतियां देंगे। इस बीच संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत ने घोषणा की है कि प्रदेश के कलाकारों की समस्याओं के निराकरण के लिए महीने में एक बार जन चौपाल की तर्ज पर कला चौपाल लगाई जाएगी। इस कला चौपाल के माध्यम से कलाकारों की समस्याओं का शीघ्र निराकरण किया जाएगा। बच्चों के पोषण के बारे में फीडबैक लेने के लिए आज वर्ल्ड बैंक की टीम ने दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड के ग्राम कसी का दौरा किया। विश्व बैंक की टीम ने सुपोषण अभियान का अध्ययन करने दो राज्य चुने हैं। इनमें से एक छत्तीसगढ़ और दूसरा गुजरात है। कसी गांव में टीम के सदस्यों ने बच्चों से और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं तथा गर्भवती माताओं से चर्चा की। साथ ही आंगनबाड़ी में स्थापित सुपोषण वाटिका भी देखी। राज्यपाल अनुसुईया उइके कल कर्मयोगिनी सम्मान कार्यक्रम में शामिल हुईं। इस मौके पर उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ की बेटियों की उपलब्धियों पर हम सबको गर्व है। यहां की बेटियों ने कला, साहित्य, विज्ञान, खेलकूद, पत्रकारिता, प्रशासन हर क्षेत्र में परचम लहराया है और अपने परिवार सहित प्रदेश का नाम रोशन किया है। वे कभी भी किसी चुनौती से न घबराएं और निरंतर आगे बढ़ते रहें। यह कार्यक्रम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ संस्था द्वारा आयोजित किया गया था। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार स्वाधीनता संग्राम और उसके गौरवशाली इतिहास पर विशेष अमृत महोत्सव प्रश्नोत्तरी आयोजित कर रहा है। श्रोताओं, यह प्रश्न राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित प्रश्नोत्तरी स्पर्धा के तहत पूछा जाएगा, इसलिए इसका जवाब प्रादेशिक बुलेटिन के क्विज के लिए निर्धारित ई मेल या मोबाइल नंबर के बजाय आज के प्रश्न के बाद बताए जाने वाले व्हाट्सअप नंबर और ई मेल पर भेजना है। अमृत महोत्सव के तहत आज का प्रश्न है, राष्ट्रगीत वंदे मातरम किस प्रसिद्ध उपन्यास का अंश है? श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सअप ऐप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो पर या ईमेल आईडी Amrit Mahotsav quiz at the rate Prasar Bharati dot G O V dot in पर भेज सकते हैं। इस प्रतियोगिता के लिए एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में उनके नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल लोकवाणी में इस बार उद्यमिता और जन सशक्तिकरण का छत्तीसगढ़ मॉडल विषय पर बातचीत करेंगे। इस संबंध में कोई भी व्यक्ति आकाशवाणी रायपुर के दूरभाष नंबर शून्य सात सात एक दो चार तीन शून्य पांच शून्य एक पांच शून्य दो और पांच शून्य तीन पर कल सत्ताईस से उनतीस अक्टूबर तक दोपहर तीन से चार बजे के बीच फोन करके अपने सवाल रिकॉर्ड करा सकते हैं। मुख्यमंत्री की मासिक रेडियो वार्ता लोकवाणी की तेईसवीं कड़ी का प्रसारण चौदह नवंबर को होगा। इसका प्रसारण छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्रों, एफएम रेडियो और क्षेत्रीय समाचार चैनलों से सुबह साढ़े दस बजे से किया जाएगा। शिल्प नगरी कोंडागांव में शिल्प कलाकारों को प्रोत्साहित करने के लिए जिला प्रशासन द्वारा पंखुरी सेवा समिति के सहयोग से कोंडानार हस्तशिल्प महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। यह महोत्सव तीस अक्टूबर तक चलेगा। बीते दिनों उद्योग मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री कवासी लखमा भी महोत्सव स्थल पर पहुंचे और शिल्पकारों द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का अवलोकन किया तथा स्थानीय शिल्पकारों से मुलाकात कर उनका प्रोत्साहन किया। कार्यक्रम के दौरान स्कूली बच्चों और स्थानीय कलाकारों ने लोकगीतों पर पारंपरिक जनजातीय नृत्य प्रस्तुत किया। इस अवसर पर हस्तशिल्प बोर्ड के अध्यक्ष और नारायणपुर विधायक चंदन कश्यप भी उपस्थित थे। दुर्ग जिले के स्कूलों को तंबाकू मुक्त संस्थान बनाने के प्रयास शुरू कर दिए गए हैं। इस कड़ी में तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन कर शासकीय स्कूलों के पचास शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण में आए शिक्षकों को स्कूल परिसर के अंदर और बाहर सौ मीटर के दायरे में तंबाकू की बिक्री तथा सेवन करने वालों पर अंकुश लगाने के लिए नोडल अधिकारी की जिम्मेदारी दी गई है। गौरतलब है कि जिले के तीन हजार स्कूलों को आगामी चौदह नवंबर तक बाल दिवस के मौके पर तंबाकू मुक्त संस्थान बनाने के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है।
राज्य में पढ़ना लिखना अभियान के अंतर्गत महापरीक्षा अभियान में शामिल लगभग दो लाख शिक्षार्थियों के data CG school dot in portal में तीन दिन के भीतर अपलोड करने के निर्देश दिए गए हैं। राज्य साक्षरता मिशन प्राधिकरण के संचालक राजेश सिंह राणा ने बताया कि न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम के तहत प्रदेश के एक तिहाई असाक्षरों को साक्षर करने के लिए विशेष कार्ययोजना तैयार की जाएगी। इसके माध्यम से बुनियादी साक्षरता और अंक ज्ञान के साथ असाक्षरों का कौशल विकास, जीवन कौशल, वित्तीय साक्षरता, कानूनी साक्षरता, डिजिटल साक्षरता पर विशेष जोर दिया जाएगा। असाक्षरों के लिए एक विशेष पाठ्यक्रम तैयार करने एससीईआरटी में अट्ठाईस अक्टूबर से कार्यशाला का आयोजन भी किया जाएगा। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में कल से तापमान में कमी आने के साथ ही ठंड बढ़ने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार देश के सभी भागों से दक्षिण पश्चिम मानसून की विदाई हो गई है। छत्तीसगढ़ में कल से उत्तरी दिशा से हवाएं आनी शुरू हो जाएंगी। उत्तर से शुष्क और ठंडी हवा आने के कारण प्रदेश में न्यूनतम तापमान में गिरावट होने की प्रबल संभावना है। साथ ही अब सुबह के समय धुंध भी बने रहने की संभावना व्यक्त की गई है। अब कुछ खबरें संक्षिप्त में। छत्तीसगढ़ क्वांटिफाइबल डाटा आयोग कल 27 अक्टूबर को जिला मुख्यालय महासमुंद और गरियाबंद के दौरे पर रहेगा। आयोग यहां अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के संगठनों और प्रतिनिधियों से चर्चा करेगा। केंद्र सरकार के वित्तीय सेवाएं विभाग के निर्देश पर और रायपुर कलेक्टर के मार्गदर्शन में कल सुबह ग्यारह बजे से रायपुर के कलेक्टोरेट परिसर स्थित टाउन हॉल में व्यापक ऋण शिविर का आयोजन किया जाएगा। कोंडागांव जिले के विकासनगर सामुदायिक भवन में कल सत्ताईस अक्टूबर को आयोजित होने वाला जिला स्तरीय रोजगार मेला अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बढ़ती महंगाई के विरोध में आज महासमुंद के कचहरी चौक में धरना प्रदर्शन कर राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। राजनांदगांव में जिला सहकारी समिति कर्मचारी संघ ने अपनी पांच सूत्रीय मांगों को लेकर कल सांकेतिक आंदोलन किया। इन कर्मचारियों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं की गई तो वे आठ नवंबर से रायपुर के बूढ़ातालाब परिसर में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर धान खरीदी का बहिष्कार करेंगे। और महासमुंद में खाद्य सुरक्षा अधिकारी के नेतृत्व में टीम ने आज मिठाई दुकानों में छापा मारा। दुकानों से मिठाइयों और खाद्य तथा पेय पदार्थों के नमूने लेकर चलित मोबाइल लैब से जांच की जा रही है। अब तक शहर की पैंतीस से अधिक दुकानों के सैंपल लिए जा चुके हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश भर में आज मनाया जा रहा है सतर्कता जागरूकता सप्ताह। शासकीय कार्यालयों में अधिकारियों और कर्मचारियों को सत्यनिष्ठा की शपथ दिलाई गई। छत्तीसगढ़ में परसों से शुरू हो रहे राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में भाग लेने के लिए अब तक तीन देशों के कलाकार रायपुर पहुंचे। कल चार अन्य देशों के कलाकार भी आएंगे। बच्चों के पोषण के बारे में फीडबैक लेने के लिए आज वर्ल्ड बैंक की टीम ने दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड के ग्राम कसी का दौरा किया। और उत्तरी दिशा से हवाओं के आगमन के साथ ही कल से प्रदेश में तापमान गिरने के साथ बढ़ेगी ठंड। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।